ये है इंदू ब्रोडकास्टिंग प्राइविट लिमिटेड और आप देख रहे हैं इंडियन निउस हर पल हर शन हर सच शबत ग्रहण के बाद नई सरकार की पहली कैबिनेट बैठक लोग कल्यार मार्गिस्तित प्याम आवास पर सोमवार को दो पहर बाद होगी प्यामोदी ने सोचल मीडिया एक्स पर पोस्ट किया और कहा कि वह और मंत्री परिसद के सहयोगी देश को विकास की नई उचाईयों पर ले जाने के लिए प्रतिवद्ध है उन्होंने लिखा राष्ट्रपति भवन के फ्रांगर में हुए समारोह में मैंने प्रधान मंत्री पद के शबत ली मैं और मंत्री परिसद के मेरे सहयोगी 140 करोड देशवासियों की सेवा करने और देश को विकास की नई उचाईयों पर ले जाने के लिए प्रतिवद्ध है बता दे कि इस बार कैंबिरेट में ना सिर्फ बाकी दो कारिकाल की मुकाबले मंत्रियों की संख्या जादा है बलकि सहयोगी दलो के कई सांसदों को भी मंत्री मंडल में शामिल किया गया है मोदी 3.0 में कुल मंत्रियों की संख्या 72 है जिसमें 30 मंत्री कैंबिनेट का हिस्सा होंगे इनके अलाबा 5 मंत्रियों को स्वतंत्र प्रभार दिया गया है और 36 सांसदों को राजे मंत्री का पद दिया गया है पिलाल पोर्ट फोलियों का बटवारा नहीं हुआ है मसला मोधी 2.0 के ऐसे मंत्री है जिनहें मोधी 3.0 कैबिनेट में भी शामिल किया गया है मोधी कैबिरेट में शामिल कुल मंत्रियों में 25 बीजेपी से हैं और 5 मंत्री पदपर सहयोगी पार्टियों को दिया गया है वहीं सुअत्राभार के साथ 5 सांसदों को राज्य मंत्री बनाया गया है जिनमें तीन बीजेपी के हैं और जैनत चौधरी के रूप में एक आरेलडी से और प्रतापराव जाधाग के रूप में एक शिव सेना से शामिल किया गया है